तो दोस्तों जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों स्मॉल कैप कैटेगरी के कुछ ऐसे फंड्स के बारे में जिनने दोस्तों अगर हम देखें तो एक साल के अंदर आपको 50% का Return बना के दिया है। तो कौन-कौन से वो फंड्स हैं एंड आपको स्मॉल कैप कैटेगरी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, तो इसकी कंप्लीट जानकारी आज की वीडियो में आपको मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं विकास स्वागत करता हूँ आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं म्यूचुअल फंड की। दोस्तों जितनी भी कैटेगरी है, large cap, mid cap, small cap, उसमें से हमने एक कैटेगरी पकड़ी है आज स्मॉल कैप की, स्मॉल कैप कैटेगरी। अब दोस्तों पहले मैं आपको उसका कंप्लीट थोड़ा फंडामेंटल बता देता हूं जिससे आपको इजीली समझ में आ सके एंड जितने भी इन्वेस्टर हैं जो ये सोच रहे हैं कि हमको स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, वो भी काफ़ी हद तक समझ जाएंगे कि हाँ हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम स्मॉल कैप की बात करें ना, अगर हम बात करेंगे 2023 की, हम दोस्तों 2023 की बात करें तो दोस्तों नवंबर महीने की बात करें ना, तो नवंबर महीने में थोड़े कम इन्वेस्टमेंट हुए हैं स्मॉल कैप कैटेगरी में। अगर हम देखें 2023 में जनवरी से लेकर अक्टूबर, अक्टूबर तक, तो क्या है दोस्तों जनवरी से अक्टूबर तक में जितने भी महीने हैं उनमें जितनी ग्रोथ देखने को मिली है उससे थोड़ी सी ग्रोथ कम देखने को मिली है हमारे नवंबर के महीने में। क्लियर है। लेकिन दोस्तों अगर इस फंड का पूरा कंप्लीट असेट्स हम देखें, असेट्स बेस दोस्तों कैलकुलेट करें 2023 की, तो दोस्तों कितने परसेंट से बढ़ोतरी हुई है, 69% से। ठीक है, इस साल कितने परसेंट बढ़ा है, 69%। अगर इसको हम फिगर में काउंट करें दोस्तों तो ये बढ़ा है आपका 2 लाख करोड़। क्लियर है, इसकी असेट्स कितने से बढ़ गई, 2 लाख करोड़ रुपए से। क्लियर है दोस्तों। तो क्या है दोस्तों, जब इसकी असेट्स इतनी बड़ी है ना दोस्तों, तो इसका मतलब ये है कि जितने भी इन्वेस्टर हैं उनका विश्वास काफ़ी हद तक बना है स्मॉल कैप कैटेगरी को लेके। दोस्तों अगर हाल ही के अभी जो करंट में जो डेटा हमारे पास आया है, अभी अगर हम उसका एनालिसिस करें तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दूं, association of mutual fund in India, इनने दोस्तों जो कैलकुलेशन करी है, जो हमें आंकड़े दिए हैं नवंबर 2023 के, नवंबर 2023 के 23 के हिसाब से दोस्तों हम देखें तो दोस्तों 37,178 करोड़ कितना निवेश हुआ है दोस्तों, 37,178 करोड़ का निवेश हुआ है स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर। ये दोस्तों डेटा किसके हिसाब से है, नवंबर 2023 तक का। क्लियर है, नवंबर 2023 तक का कितना इन्वेस्टमेंट हुआ है दोस्तों, टोटल निवेश हुआ है 37,178 करोड़ का। अब बात ये आती है कि सर ठीक है, विश्वास तो हमारा बिल्ड हो गया, लेकिन सर ये स्मॉल कैप कैटेगरी एक्चुअल में होती क्या है दोस्तों। देखो ये वो कैटेगरी होती है दोस्तों इनमें वो सारी कंपनियां आती हैं जिनका दोस्तों कैपिटलाइजेशन होता है दोस्तों वो 5000 करोड़ से क्या होता है दोस्तों, कम होता है। ये फंड के साइज की बात है दोस्तों, जिस फंड का साइज 5000 करोड़ से कम होगा वो कंपनियां किस में आएंगी, स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर आएंगी। चलिए सर ठीक है, आपने इसके बारे में तो बता दिया, अब आप फंड भी बता दीजिए कि कौन-कौन से फंड हैं जिनने एक साल में हमको 50% का Return बना के दिया है। तो दोस्तों स्क्रीन पे आपको साइड में शो हो रहे होंगे, मैं साइड में एक बार आपको नाम भी बता देता हूँ एक एक फंड का। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला हमारा जो फंड है वो है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों पहले एक चीज़ आप समझ लो, मैं जितना भी आपको डेटा बता रहा हूँ वो बता रहा हूँ दोस्तों नवंबर 2023 तक का, क्लियर है, नवंबर 2023 तक का। अभी आप चेक करो, अभी आपको Return कुछ और मिले तो आप सोचोगे कि सर हम चेक कर रहे हैं तो Return हमको कुछ और देखने को मिल रहा है, क्लियर है। लेकिन दोस्तों अगर आप नवंबर के हिसाब से देखोगे लास्ट वन ईयर का, तो जो मैं आपको Return बता रहा हूँ वही Return आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला हमारा जो फंड है वो है दोस्तों Axis Nifty small cap 50 index. इसने जो Return दिया है आपको 50% तक का Return दिया है, वो भी एक साल के अंदर। अब बात करते हैं सेकंड नंबर के फंड की, वो है दोस्तों ABSL Nifty small cap 50 index. इसने दिया है 50% का आपको Return. तीसरे नंबर पर जो हमारा फंड है वो है बंधन स्मॉल कैप का, इसने आपको जो Return दिया है दोस्तों वो दिया है 46.50% का Return दिया है एक साल के अंदर। अब हमारा फंड है चौथे नंबर का ITI small cap fund, जिसने आपको Return दिया है 46.46% का, क्लियर है। पांचवें नंबर का हमारा फंड है दोस्तों फ्रैंकलिन इंडिया का, जिसने आपको Return दिया है 45.77% का Return बना के दिया है एक साल के अंदर। अगर जिस भी इन्वेस्टर ने इन्वेस्टमेंट करा होता, ठीक है, दो हज़ार ते-, 2022 के लास्ट में या 2023 के स्टार्टिंग में, तो उनको अच्छा खासा Return मिल जाता। फिर है दोस्तों क्वांट स्मॉल कैप फंड, जिसने आपको 42.56% का Return दिया है। निप्पॉन इंडिया है दोस्तों, जिसने 42.29% का Return दिया है। H H B C small cap है, जिसने 42.28% का Return दिया है। ऐसे करके दोस्तों आपको कंप्लीट शो हो रहे होंगे। लास्ट में दो और हैं दोस्तों, लास्ट लास्ट में हमारा मोतीलाल ओसवाल है, जिसने आपको उनचालीस पॉइंट एटी थ्री परसेंट का, एटी सिक्स परसेंट का Return बना के दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है। अगर दोस्तों अभी भी आप इन्वेस्टमेंट की सोच रहे हो तो दोस्तों स्मॉल कैप कैटेगरी में इजीली इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों इसमें आपको जो Return मिलेगा ना, ठीक है, वो काफ़ी अच्छा मिलेगा। अभी दोस्तों मैंने आपको वन ईयर का बताया है, लेकिन दोस्तों अगर आप इसमें लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे ना, अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए स्मॉल कैप कैटेगरी में रुकते हो तो दोस्तों आपको Return ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलेगा और आपका रिस्क है दोस्तों वो कम हो जाएगा। क्योंकि क्या होता है दोस्तों स्मॉल कैप कैटेगरी में जैसे जैसे आपका टाइम पीरियड बढ़ता है आपका रिस्क कम हो जाता है। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है दोस्तों जिससे इन्वेस्टर को ये पता चल सके कि अगर हम कम टाइम के लिए भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो भी स्मॉल कैप कैटेगरी से Return निकाला जा सकता है। क्लियर है दोस्तों? तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों।